और एक आपका अगर सी पोर्ट वाला है तो सी Smart TV, ठीक है ना, तभी आपका डेस्कटॉप बन सकता है। हेलो दोस्तों, Ratra Vision में आपका स्वागत है एक नए ब्लॉग के साथ। आज कोई गुम्मी वाला ब्लॉग नहीं है, आज आपको एक टेक्निकल ज्ञान दूंगा जिससे आपको बेनिफिट हो सके। क्या होता है कि बहुत सारे हमारे जो यूज़र्स हैं, किसी काम के लिए हमें कोई मतलब कि साइट पे अपडेट करना है, कोई टैक्स भरना है या कोई भी एबीसी काम करना है हमने, जिसमें हमें कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है, लैपटॉप की ज़रूरत पड़ती है। और क्या होता है कि जब मोबाइल यूज़ करते हैं तो मोबाइल इतना छोटा होता है तो हम उस पर ना प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाते। तो उसके लिए क्या हम बेटर और बेनिफिट कर सकते हैं, वो चीज़ आज हम सीखेंगे। आज आपको एक चीज़ मैं दिखाता हूँ क्या करना हमने। तो उससे क्या होगा कि मैं smartphone को डेस्कटॉप में तब्दील कर दूंगा। उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है पहले वो देखो। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एक तो आपको स्मार्ट चाहिए फ़ोन, और एक आपका अगर सी पोर्ट वाला है तो सी के साथ ये लगेगा कन्वर्टर, जिसमें आप पेन ड्राइव भी लगा सकते हो, कोई भी आप मोबाइल से डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ करते हो। और ये ब्लूटूथ है जो यूज़ चलाता है माउस और कीबोर्ड को। एक तो ये चीज़ें होगी आपके पास नेसेसरी है, क्योंकि ये ब्लूटूथ का ये बेनिफिट है कि आपके दोनों चीज़ें ऑपरेट हो जाएंगी। अगर वायर वाला लगाओगे तो फिर एक चीज़ लगेगी, चाहे माउस लगेगा चाहे कीबोर्ड लगेगा। तो एक अब और क्या चीज़ चाहिए आपको, Smart TV, ठीक है ना, तभी आपका डेस्कटॉप बन सकता है। तो पहले मैं मतलब कि आपको ये चेक करवा दूँ, ये इसको लगाओ ज़रा, ये वाली ड्राइव को, तभी लगेगा ना। हमने इसको यहाँ पे लगा दिया सी पोर्ट में। उसके बाद ये लगाओ ब्लूटूथ वाला पोर्ट।
लगी नहीं।
तो पहले हम चेक कर लें, देख ऑन किया मैंने दोबारा से, ये देखो अभी ये ध्यान से देखो, यहाँ पे माउस की एक्टिविटी आ गई। और हम यहाँ पर गूगल में जाते हैं, गूगल में जाकर साइट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर कहीं पर भी, एक मिनट, और इसको बंद कर दो, दोबारा से ओपन करो साइट को। यहाँ पे क्लिक किया, अब मैं यहाँ लिखता हूँ कुछ भी, कार, एंटर। तो इसका मतलब हमारा जो ये इतना सा काम है वो एक्टिव हो गया। ये है जी हमारे पास Smart TV. तो इस पे हम करेंगे अब इसका जो क्या कहते हैं एक्सपेरिमेंट। तो आपको एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं। टीवी, Smart TV आपको मैंने पहले ही बोला चाहिए। उसके बाद इस पे हमने क्या करना है, तो अभी इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, पहले सबसे पहले स्क्रीन शेयरिंग करनी पड़ेगी। स्क्रीन शेयरिंग होगी तभी ये वहाँ पर आपको नज़र आएगा। यहाँ पे सेटिंग में जाकर और डिस्प्ले एंड साउंड, और यहाँ पर क्या है, इनेबल डिस्प्ले मिररिंग, ओके हो गया।
कौन सा आपने स्विच किया? स्मार्ट व्यू। ठीक है जी, आपके अगर मोबाइल में एक बार दोबारा से बता दो कहाँ से आपने लिया इसको। ये हमने सेटिंग में जाकर और क्या था ये स्मार्ट व्यू, इसका नहीं वो आइकॉन भी बता दो कैसा आइकॉन है ना, तो उससे पता लगा रहेगा कि क्या कौन सा आइकॉन है। तो ये देख लो, ऐसी शक्ल है इसकी स्मार्ट व्यू की। तो इसमें हमने क्लिक किया तो सामने क्या असर आता है इसका अभी देख लेते हैं। तो यहाँ पर जब हमने स्क्रीन व्यू का किया तो यहाँ पर वो आ गया हमारे Smartphone का ना, नाम। उसके बाद हमने यहाँ पे क्या करना है, स्मार्ट नाउ. ये वहाँ पर कुछ हलचल सी नज़र आई है हमें, तो ये हलचल हमें क्या कहाँ पे लेके जाएगी ये पता नहीं है, पर फिलहाल ये हलचल आ रही है। तो आपके सामने जो मोबाइल में है वही सामने है, ये देख लीजिए। अब इसको हमने क्या करना है, वर्टिकल करना है पहले इसको, स्क्रीन को वर्टिकल कीजिए इसको,
ऐसे ऐसे ही रहेगा।
लीजिए जी लैंडस्केप में आ गया ये आपके सामने। देखो ऐसे लग रहा है कि जैसे मैंने मतलब कि सीपीयू लगा दिया साथ में, और जहाँ Laptop समझ सकते हो या डेस्कटॉप समझ सकते हो, जो भी समझ सकते हो वो आपकी मर्जी है। अब ये दोबारा से हमने नन्ना मोबाइल लिया, इसमें हमने बता दिया इसके सेल है और जो रोशनी आ रही है, तो हम इसको चला के देखते हैं। ओ वाह क्या बात है। तो अब हम यहाँ पर टाइप करेंगे, अगर मैंने सपोज लाइसेंस का भरना है, ये परिवहन, तो ये जी हमने साइट ओपन कर ली है परिवहन सेवा की, जो हमारी जहाँ की लोकेशन की है वो तो आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो आप देखो कितने इजी से हम अब मोबाइल में अपना काम कर सकते हैं और आप कुछ भी इस यहाँ पर ऑपरेट कर सकते हो। यहाँ पर जाकर ये सर्विसेज है, आपने कुछ भी इंक्वायरी लेनी तो आपको मोबाइल से कितना बढ़िया हो गया ना। तो ऐसे आप इस चीज़ को करके तो एंजॉय कर सकते हो पूरा वीडियो इसको, और आप इसको डेस्कटॉप बनाकर काम कर सकते हो। तो ये है आपका desktop, laptop, tablet, whatever you want to think, वही है जो आप सोच रहे हो। एंजॉय कीजिए, वर्क कीजिए और मोबाइल को साइड पे कीजिए, तो आपकी आंखों पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दोस्तों एक और ख़ास बात बता दूं आपको, इसमें जब आप डेस्कटॉप की तरह या Laptop की तरह या टैबलेट की तरह इसको बना लेते हो ना, और कोई भी साइट से आपने मतलब डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपडेट करने हैं, तो पहले वो क्या करना है, आप मतलब के साथ में मोबाइल के साथ वो डाटा जो है ना कॉपी कर सकते हो, फ़ोटोज़ वगैरह हो गई हैं, जो भी आपका आपने साइट पे अपलोड करना है ना आप करते हो, जैसे लाइसेंस भरना है उसमें आपने फ़ोटो भरनी है, आपने आधार कार्ड की वो पीडीएफ वगैरह डालनी है, तो वो सारी मोबाइल में होंगी, तो मतलब वो सारी आपकी साइट पे जैसे आप, आप अपने मोबाइल पे काम कर रहे हो ना, वही चीज़ वो आपको फील होगी और आप इजीली सारी डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रिपेयर कर सकते हो, सारा काम कर सकते हो और सारी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स है उसको फुलफिल कर सकते हो।
और आपको अच्छा अनुभव होगा काम करने का कि आपके पास लैपटॉप और डेस्कटॉप नहीं है, कम से कम ये कुछ चीज़ें हैं जो होनी चाहिए। उसके बाद आप आराम से घर पर ये चीज़ों से काम कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में, शायद कोई घूमने वाला ब्लॉग हो सकता है।